ओम शांति। आज 26 जनवरी 2023 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज सतगुरुवार, वरदानों से झोलियां भरने का दिन, शक्तियां पाने का दिन है। परम सतगुरु ने वरदानी दृष्टि के साथ बहुत ही सुंदर वरदान दिया है, अंतर्मुखी भव। अपने पुराने खाते संकल्प और संस्कार रूप से भी समाप्त करने वाले अंतर्मुखी भव। बाबा बच्चों को हमेशा पुराने चोपड़े से मुक्त देखना चाहते हैं, पुराने हिसाब किताब से मुक्त देखना चाहते हैं। उसके लिए अंतर्मुखी बनो। अंतर्मुखी बनना अर्थात योग युक्त बंधन मुक्त बन जाना। कोई सेवा भी करते हो तो बाह्य मुखी से अंतर्मुखी हो जाओ। बाह्य मुक्ता से फिर अंतर्मुखता की गुफा में बैठकर फिर सेवा में आओ, ताकि आप बाबा को प्रत्यक्ष कर सकें, आत्माएं प्रसन्न चित्त बन जाएं। सरल शब्दों में अंतर्मुखी सदा सुखी होता है और अंतर्मुखी उसको ही कहते हैं जो योग युक्त हो, युक्ति युक्त हो। बहुत ही सुंदर बात आज बाबा ने समझाई कि जो अमृत वेले का समय होता है वो बहुत शांत शुद्ध वायुमंडल होता है। उस समय देह सहित देह के सब संबंधों को भूलकर एक बाबा को याद करो। ये सच्ची कमाई का समय है, अविनाशी कमाई का समय है। आप सबसे अच्छा कर्म करते हो जो अपना सब कुछ बाबा को सौंप देते हो। बाबा सब कुछ आपका है, मैं भी आपका हूँ। ऐसे बच्चे जो अपना सब कुछ बाबा को सौंप देते हैं तो उनके पुण्य कर्म होते रहते हैं। सबसे अच्छी सेवा है रूहानी सेवा। रूहों को ज्ञान दान देकर, ज्ञान इंजेक्शन लगाकर आप पावन बनाते हो। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, अमृत वेले के शांत शुद्ध वायुमंडल में तुम देह सहित सब कुछ भूल मुझे याद करो। अमृत वेले के शांत शुद्ध वायुमंडल में तुम देह सहित सब कुछ भूल मुझे याद करो। उस समय याद बहुत अच्छी रहेगी। क्वेश्चन है, बाप की ताकत प्राप्त करने के लिए तुम बच्चे सबसे अच्छा कर्म कौन सा करते हो? बाप की ताकत प्राप्त करने के लिए तुम बच्चे सबसे अच्छा कर्म कौन सा करते हो? सबसे अच्छा कर्म है बाबा पर अपना सब कुछ तन मन धन सहित अर्पण करना। जब तुम सब कुछ अर्पित करते हो तो बाबा तुम्हें रिटर्न में इतनी ताकत देता है जिससे तुम सारे विश्व पर सुख शांति का अटल अखंड राज्य कर सको।
जब सब कुछ अर्पित करते हो तो बाबा तुम्हें रिटर्न में इतनी ताकत देता है जिससे तुम सारे विश्व पर सुख शांति का अटल अखंड राज्य कर सको। दूसरा प्रश्न है, बाबा ने कौन सी सेवा बच्चों को सिखाई है जो कोई मनुष्य नहीं सिखा सकता? रूहानी सेवा। तुम आत्माओं को विकारों की बीमारी से छुड़ाने के लिए ज्ञान का इंजेक्शन लगाते हो। तुम आत्माओं को विकारों की बीमारी से छुड़ाने के लिए ज्ञान का इंजेक्शन लगाते हो। तुम रूहानी सोशल वर्कर, मनुष्य जिस्मानी सेवा करते लेकिन ज्ञान इंजेक्शन देकर आत्मा को जागती ज्योत नहीं बना सकते। ये सेवा बाप ही बच्चों को सिखाते हैं। जागती ज्योत बनाने की सेवा बाबा ही बच्चों को सिखाते हैं। ओम शांति। भगवान वाच, ये तो समझाया गया है, मनुष्य को कभी भी भगवान नहीं कहा जा सकता। यह मनुष्य सृष्टि और ब्रह्मा विष्णु शंकर हैं सूक्ष्म वतन में। शिव बाबा है आत्माओं का अविनाशी बाप। विनाशी शरीर का बाप तो विनाशी है, ये तो सब जानते हैं। पूछा जाता है तुम्हारे इस विनाशी शरीर का बाप कौन है? आत्मा का बाप कौन है? आत्मा जानती वह परम धाम में रहते हैं। अब तुम बच्चों को देह अभिमानी किसने बनाया? देह को रचने वाले ने। अब देही अभिमानी कौन बनाता है? जो आत्माओं का अविनाशी बाप है। अविनाशी माना जिसका आदि मध्य अंत नहीं। अविनाशी माना जिसका आदि मध्य अंत नहीं। अगर आत्मा और परमात्मा का आदि मध्य अंत कहें तो फिर रचना का भी सवाल उठ जाए। उनको कहा जाता अविनाशी आत्मा, अविनाशी परमात्मा। आत्मा का नाम आत्मा है, बरोबर आत्मा अपने को जानती है कि हम आत्मा हैं। मेरी आत्मा को दुखी मत करो, मैं पाप आत्मा हूँ, ये आत्मा कहती है। स्वर्ग में कभी भी अक्षर आत्मा ही नहीं कहेंगी। इस समय ही आत्मा पतित है जो फिर पावन बनती है। पतित आत्मा ही पावन आत्मा की महिमा करती है। जो भी मनुष्य आत्माएं हैं उनको पुनर्जन्म तो लेना ही है। ये सब बातें हैं नई। बाबा फरमान करते, फरमान कौन सा है? उठते बैठते मुझे याद करो। आगे तुम पुजारी थे, शिवाय नमा कहते थे। अब बाबा कहते तुम पुजारियों ने नमः तो बहुत बारी किया, अब तुम्हें मालिक पूज्य बनाता हूँ। पूज्य को कभी नमः नहीं करना। पुजारी नमः अथवा नमस्ते कहते हैं। नमस्ते का अर्थ है नमः करना। कान थोड़ा नीचे जरूर करेंगे। अब तुम बच्चों को नमः कहने की दरकार नहीं। ना लक्ष्मी नारायण नमः, ना विष्णु देवताए नमः, ना शंकर देवताए नमः।
ये अक्षर ही पुजारी बन के हैं। अब तो तुम्हें सारी सृष्टि का मालिक बनना है। अब आपको बार बार मैं नमन करता हूँ, नमन करता हूँ कहने की आवश्यकता नहीं। स्वयं नमन योग्य बनना है, पुजारी बनना है, बाप को ही याद करना है। कहते हैं वो सर्वसमर्थ है, कालों का काल अकाल मूर्त है, सृष्टि का रचयिता है, ज्योति बिंदु स्वरूप है। आगे उनकी बहुत महिमा करते थे, फिर कह देते थे सर्वव्यापी, कुत्ते बिल्ली में भी है तो सब महिमा खत्म हो जाती है। इस समय के मनुष्य ही पाप आत्माएं हैं, तो फिर जानवरों की क्या महिमा होगी। मनुष्य की ही सारी बात है। आत्मा कहती मैं आत्मा हूँ, ये मेरा शरीर है। मैं आत्मा हूँ, ये मेरा शरीर है। जिससे आत्मा बिंदु है, ऐसे परमात्मा भी ज्योति बिंदु है। वो भी कहते हैं मैं पतितों को पावन बनाने के लिए साधारण तन में आता हूँ। बाबा कहते हैं मैं पतितों को पावन बनाने के लिए साधारण तन में आता हूँ, आकर बच्चों को ओबीडियंट सर्वेंट बन सर्विस करता हूँ। मैं रूहानी सोशल वर्कर हूँ, तुम बच्चों को भी रूहानी सेवा करना सिखाता हूँ और सब जिस्मानी हद की सेवा करना सिखाते हैं। तुम्हारी यह रूहानी सेवा। तब कहा जाता ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, अज्ञान अंधेर विनाश। सच्चा सतगुरु वो एक ही है, वही अथॉरिटी है। सब आत्माओं को आकर इंजेक्शन लगाते हैं। आत्माओं में ही विकारों की बीमारी है। ये ज्ञान का इंजेक्शन और कोई के पास होता नहीं। पतित आत्मा बनी है, ना कि शरीर जिसको इंजेक्शन लगाएं। पांचों विकारों की कड़ी बीमारी है, इसके लिए इंजेक्शन ज्ञान सागर बाप के सिवाय और किसी के पास नहीं है। आत्मा में पांच विकारों की जो बीमारी है उसे ठीक करने का इंजेक्शन बाबा के पास है और किसी के पास नहीं। बाबा आकर आत्माओं से बात करते, हे आत्माएं तुम जागती जोत थी, फिर माया ने परछाया डाला, डालते डालते तुम्हें धुंधकारी बुद्धि बना दिया। बाकी कोई युधिष्ठिर व धृतराष्ट्र की बात नहीं, ये रावण की बात है। बाबा कहते मैं आता ही हूँ साधारण रीति, मेरे को विरला ही कोई जान सकता है। शिव जयंती अलग है, कृष्ण जयंती अलग है। परम पिता परमात्मा शिव को श्री कृष्ण से मिला नहीं सकते, वो निराकार वो साकार। बाबा कहते मैं हूँ निराकार, मेरी महिमा भी गाते हैं। हे पतित पावन, आकर इस भारत को फिर से सतयुगी दैवी राजस्थान बनाओ। कोई समय दैवी राजस्थान था, अभी नहीं है, फिर कौन स्थापन करेगा? परम पिता परमात्मा ही ब्रह्मा द्वारा नई दुनिया स्थापन करते हैं। अभी है पतित प्रजा का प्रजा पर राज्य, इसका नाम है कब्रिस्तान। माया ने खत्म कर दिया। अब तुम्हें दे सही दे के सब संबंधों को भूल मुझ बाप को याद करना है। शरीर निर्वार्थ कर्म भले करो, कुछ समय मिले तो मुझे याद करने का पुरुषार्थ करो। ये एक ही युक्ति बाबा बताते, सबसे जास्ती मेरी याद तुम्हें अमृत वेले रहेगी। बाबा की प्रथम आज्ञा है, सबसे अच्छी याद अमृत वेले रहेगी, क्योंकि वो शांत शुद्ध समय होता है। उस समय ना चोर चोरी करते हैं, ना कोई पाप करते हैं, ना कोई विकार में जाते हैं। सोने के टाइम सब शुरू करते हैं। इसे कहा जाता घोर तमो प्रधान रात। बाबा कहते बच्चे पास्ट इज पास्ट, भक्ति मार्ग का खेल पूरा हुआ, अब तुम्हें समझाया जाता ये तुम्हारा अंतिम जन्म है। ये प्रश्न उठ नहीं सकता कि सृष्टि की वृद्धि कैसे होगी। वृद्धि तो होती रहती है, जो आत्माएं ऊपर हैं उनको नीचे आना ही है। जब सभी आ जाएंगे तब विनाश शुरू होगा। फिर नंबरवार सबको जाना ही है। गाइड सबसे आगे होता है ना। बाबा को कहा जाता लिबरेटर, पतित पावन। पावन दुनिया है ही स्वर्ग, उसको बाप के सिवाय कोई बना ना सके। अब तुम बाप की श्रीमत पर भारत की तन मन धन से सेवा करते हो। गांधी जी चाहते थे परंतु कर ना सके। ड्रामा की भावी ऐसी थी। जो पास्ट हुआ, पतित राजाओं का राज्य खत्म होना था, उनका नाम निशान खत्म हो गया। उनकी प्रॉपर्टी का भी नाम निशान नहीं है। खुद भी समझते थे लक्ष्मी नारायण ही स्वर्ग के मालिक थे, परंतु ये कोई नहीं जानते उनको ऐसा किसने बनाया। जरूर स्वर्ग के रचयिता बाप से वर्षा मिला होगा, और कोई इतना भारी वर्षा दे ना सके। ये बातें कोई शास्त्रों में नहीं है, गीता में है, परंतु नाम बदल दिया। कौरव पांडव दोनों को राजाई दिखाते, परंतु यहाँ दोनों को राजाई नहीं है। अब बाप फिर स्थापना करते हैं। तुम बच्चों को खुशी का पारा चढ़ना चाहिए। अब नाटक पूरा होता है, हम जा रहे हैं, हम स्वीट होम में रहने वाले हैं। वो लोग कहते हैं फलाना पार निर्वाण गया, ज्योति ज्योत में समाया अथवा मोक्ष को पाया। भारतवासियों को स्वर्ग मीठा लगता है, कहते स्वर्ग पधारा। बाबा समझाते मोक्ष तो कोई, मोक्ष तो कोई पाता नहीं, सबका सदगति दाता बाप है, वो जरूर सबको सुख देगा। एक निर्वाण धाम में बैठे एक दुख भोगे, ये बाप सहन कर नहीं सकते। बाबा है पतित पावन, एक है मुक्ति धाम पावन, दूसरा जीवन मुक्ति धाम पावन। फिर द्वापर के बाद सब पतित बन जाते हैं, पांच तत्वादि सब तमो प्रधान बन जाते। फिर बाबा आकर पावन बनाते। फिर वहाँ पवित्र तत्वों से तुम्हारा शरीर गोरा बनता है, नेचुरल ब्यूटी रहती है, उसमें कशिश रहती है। श्री कृष्ण में इतनी कशिश है।
नाम ये स्वर्ग तो फिर क्या, परमात्मा की महिमा बहुत करते हैं। अकाल मूर्त, फिर उनको ठिक्कर भीतर में ठोक दिया। बाप को कोई भी जानते नहीं, जब बाप आए तब आकर समझाए। लौकिक बाप भी जब बच्चे रचे तब बाप की बायोग्राफी का उनको पता पड़े। बाप के बगैर बच्चों को बाप की बायोग्राफी का पता कैसे पड़े? बाबा कहते लक्ष्मी नारायण को वरना है तो मेहनत करनी पड़े। जबरदस्त मंजिल है, बहुत भारी आमदनी है। सतयुग में पवित्र प्रवृत्ति मार्ग था, पवित्र राजस्थान था, अब अपवित्र बन गया, सब विकारी बन गए। यह आसुरी दुनिया, बहुत करप्शन लगी हुई है। राजाई में जो ताकत चाहिए, ईश्वरीय ताकत तो है नहीं, प्रजा का प्रजा पर राज्य है। जो दान पुण्य अच्छे कर्म करते हैं उनको राजाई घर में जन्म मिलता है। वो कर्म की ताकत रहती है, अच्छे कर्म की ताकत रहती है। अब तुम बहुत ऊंचे कर्म करते हो, तुम अपना सब कुछ तन मन धन शिव बाबा को अर्पण करते हो। शिव बाबा को भी बच्चों के सामने सब कुछ अर्पण करना पड़े। तुम उनसे ताकत धारण कर सुख शांति का अटल अखंड राज्य करते हो। प्रजा में कुछ भी ताकत नहीं है। ऐसे नहीं कहेंगे कि धन दान किया तब एमएलए आदि बने। धन दान करने से धनवान घर में जन्म मिलता है। अभी तो राजाई कोई है नहीं। अब बाबा तुम्हें कितनी ताकत देते। तुम कहते हम नारायण को वरेंगे, हम मनुष्य से देवता बन रहे हैं। तुम कहते हो हम नर को वरें, नारायण को वरेंगे, हम मनुष्य से देवता बन रहे हैं। यह नई नई बातें। नारद की बात अभी की है, रामायण आदि भी अभी के हैं। सतयुग त्रेता में कोई शास्त्र होता नहीं, सभी शास्त्रों का अभी से ताल्लुक है। झाड़ को देखेंगे, मठ पंथ सब बाद में आते हैं। मुख्य ब्राह्मण वर्ण, देवता वर्ण, क्षत्रिय वर्ण, ब्राह्मणों की चोटी मशहूर है। ये ब्राह्मण वर्ण सबसे ऊंचा है, जिसका फिर शास्त्रों में वर्णन नहीं। विराट रूप में भी ब्राह्मणों को उड़ा दिया। ड्रामा में ऐसी नूंध है। दुनिया के लोग ये नहीं समझते, भक्ति से नीचे उतरते हैं। कह देते भक्ति से भगवान मिलता है। बहुत पुकारते हैं, दुख में सिमरन करते हैं। सो तो तुम अनुभवी हो, वहाँ दुख की कोई बात नहीं। यहाँ सब में क्रोध है, एक दो को गाली देते रहते हैं। अब तुम शिवाय नमः नहीं कहेंगे, शिव तो तुम्हारा बाप है ना। बाप को सर्वव्यापी कहने से ब्रदरहुड उड़ जाता है। भारत में कहते तो बहुत है, अच्छा है हिंदू चीनी भाई भाई, चीनी मुस्लिम भाई भाई, भाई भाई तो है ना, एक बाप के बच्चे हैं। तुम जानते हो हम एक बाप के बच्चे हैं। ये ब्राह्मणों का सिजरा फिर से स्थापन हो रहा है। इस ब्राह्मण धर्म से देवी देवता धर्म निकलता है, देवी देवता धर्म से क्षत्रिय धर्म, क्षत्रिय से इस्लामी धर्म निकलेगा। सिजरा है ना, फिर बौद्धि क्रिश्चियन निकलेंगे। ऐसे वृद्धि होते होते इतना बड़ा झाड़ हो गया।
यह बेहद का सिजरा, वह होता है हद का। ये डिटेल की बातें जिसको धारण नहीं हो सकती उनके लिए बाबा सहज युक्ति बताते, बाप और वर्षे को याद करो तो स्वर्ग में जरूर आएंगे। बाकी ऊंच पद प्राप्त करना है तो उसके लिए पुरुषार्थ करना है, ऊंच पद पाना है तो उसके लिए पुरुषार्थ करना है। ये तो तुम बच्चे जानते हो, शिव बाबा भी तुमको समझाते, ये बाबा भी समझाते, वही हमारी तुम्हारी बुद्धि में है। भले हम शास्त्र आदि पढ़े हुए हैं परंतु जानते हैं इन सबसे कोई भगवान नहीं मिलता। बाबा समझाते, मीठे मीठे बच्चे शिव बाबा और वर्षे को याद करते रहो। बाबा आप बहुत मीठे हो, कमाल है आपकी, ऐसे से महिमा करनी चाहिए। इसी समय तुम बच्चे बाप और वर्षे को याद करते हो, या बाबा आप बहुत मीठे हो, कमाल है आपकी, ऐसे से महिमा करनी चाहिए बाबा की। तुम बच्चों को ईश्वरीय लॉटरी मिली है। किसी की लॉटरी निकल आए तो उसकी स्थिति कैसी होती है? अभी ईश्वरीय लॉटरी मिली है, मेहनत करनी है ज्ञान योग की, इसमें ज़बरदस्त प्राइज मिलती है, तो पूरा पुरुषार्थ करना चाहिए। पूरी कमाई होती है, तुम बच्चों को प्राइज मिलती है तो पूरा पुरुषार्थ करना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, पहली पॉइंट है, अब नाटक पूरा हो रहा है, हम अपने स्वीट होम जा रहे हैं, इस स्मृति से खुशी का पारा सदा चढ़ा रहे। नाटक पूरा हो रहा है, हम अपने स्वीट होम में जा रहे हैं, इस स्मृति से खुशी का पारा चढ़ा रहे। पास्ट सो पास्ट कर अंतिम जन्म में बाबा को पवित्रता की मदद करनी है। तन मन धन से भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा में लगना है। तन मन धन से भारत को स्वर्ग बनाने की सेवा में लगना है। वरदान है सर्व पुराने खातों को संकल्प और संस्कार रूप से भी समाप्त करने वाले अंतर्मुखी भव। पुराने खातों को संकल्प और संस्कार रूप में भी समाप्त करने वाले अंतर्मुखी भव। बाप दादा बच्चों के सब चौपड़े साफ देखना चाहते हैं। थोड़ा भी पुराना खाता अर्थात बाह्य मुक्ता का खाता संकल्प व संस्कार रूप में ना रह जाए। सदा बंधन मुक्त योग युक्त, इसी को अंतर्मुखी कहा जाता है। सर्वबंधन मुक्त योग युक्त, इसको ही अंतर्मुखी कहा जाता। इसलिए सेवा खूब करो, बाह्य मुखी से अंतर्मुखी बनकर करो। अंतर्मुखता की सूरत द्वारा बाबा का नाम बाला करो।
अंतर्मुखता की सूरत द्वारा बाबा का नाम बाला करो, आत्माएं बाबा का बन जाएं, ऐसा प्रसन्न चित्त बना दो। आत्माएं बाबा की बन जाएं, ऐसा प्रसन्न चित्त बना दो। स्लोगन है, अपने परिवर्तन द्वारा संकल्प, बोल, संबंध, संपर्क में सफलता प्राप्त करना ही सफलता मूर्त बनना है। अपने परिवर्तन द्वारा संकल्प, बोल, संबंध, संपर्क में सफलता प्राप्त करना ही सफलता मूर्त बनना है। अव्यक्त इशारा, मन की एकाग्रता ही एक स्थिति का अनुभव कराएगी। एकाग्रता की शक्ति द्वारा अव्यक्त फरिश्ता स्थिति का सहज अनुभव कर सकेंगे। एकाग्रता की शक्ति मालिकपन की शक्ति सहज निर्विघ्न बना देगी। एकाग्रता अर्थात मन को जहां चाहो, जैसे चाहो, जितना समय चाहो उतना समय एकाग्र कर लो। एकाग्रता का अर्थ क्या है? मन को जहां चाहो, जैसे चाहो, जितना समय चाहो उतना समय एकाग्र कर लो, मन वश में हो। आज हम सब अभ्यास करेंगे। बाबा का वरद हस्त मेरे सिर पर है, उससे बहुत किरणें निकल रही हैं। मैं अंतर्मुखता की गुफा में अंतर्मुखी सदा सुखी आत्मा हूं। जैसे गुफा में तपस्वी बैठता है, ऐसे भ्रिकुटी की कुटिया में मैं आत्मा बैठी हूं। मैं अंतर्मुखी आत्मा अंतर का रस प्राप्त कर रही हूं। मैं बंधन मुक्त हूं, उलझनों से मुक्त हूं, सदा योग युक्त हूं। बाबा से इतनी शक्तियां प्राप्त करें, सब बंधन समाप्त हो जाए। बाबा की शक्तियों में इतना बल है, सब विघ्न समाप्त, बंधन भी समाप्त। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। ओम शांति शांति।